Gudipadwa के दिन सभी को पड़ेगा अपनी सासू मां से ताना। गुड़ी पाड़वा के दिन सभी को होगी टेंशन कि मैं क्या करूं। वेल, आगे क्या होने वाला है ये आपको बताने वाला हूं, लेकिन एक रिक्वेस्ट है, it's your story guys, do comment, comment कीजिए आप गुम है किसी के प्यार के आगे की कहानी के बारे में क्या सोचते हैं, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए बताते हैं कि गुम है किसी के प्यार में होने क्या वाला है। सवी, ईशान, शिखा, चिन्मय, पर्स और एक नए सदस्य की एंट्री। starplus के शो गुम है किसी के प्यार के आज के एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाला है महाड्रामा। शिखा के आंसू, सवी का शिखा के लिए प्यार, और इसके साथ साथ एक ऐसी उलझन कि चार हजार रुपए का Gift लूं या फिर सात सौ रुपए का, और वो भी Ishaan सर के लिए। सो गाइस, आज गुड़ी पाड़वा है, लेकिन गुम है किसी के प्यार में गुड़ी पाड़वा कल मनाया जाने वाला है। और according to the show, Ishaan के घर में एक प्रथा है कि घर की हर एक बहू गुड़ी पाड़वा के दिन अपने पति को एक Gift देती है। ऐसे में शिखा तो चिन्मय के लिए Gift चूज कर लेती है, लेकिन न तो Gift का पता होता है और ना ही चिन्मय का। लेकिन सवी सोचती है कि उसे तो Ishaan सर को Gift देना ही है, दे तो क्या दे। ये सोचते सोचते वो एक शॉप पर जाती है और यकीन मानिए, जिस कपड़े को वो हाथ लगाती है उस कपड़े के अंदर उसे Ishaan सर नजर आते हैं। खैर, Ishaan सर के लिए कपड़े तो नहीं, लेकिन सवी पर्स जरूर लेना चाहती है। लेकिन क्या करें, इस पर्स को खरीदने के लिए सवी के पर्स में उतने पैसे होते ही नहीं है, तो पर्स की जगह खरीदा जाता है कुछ और, और ये कुछ और सवी को लेकर जाता है शिखा के साथ एक ऐसी जगह जहां पर होगी एक नई एंट्री। लेकिन हाँ, इस एंट्री में भी एक twist है, और ये twist जल्द ही Ishaan को इस नई एंट्री से भिड़वाने वाला है, और इस सब के अंदर सवी की मुख्य भूमिका होगी। तो देखते रहिए Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin on starplus and Disney Plus Hotstar, and subscribe to Star Station TV for more updates.